हेलो बैंकर्स, आप सभी का स्वागत है और मैं आपके लिए लेके आ गया हूं आपका इंपॉर्टेंट सेशन, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स हमसे ये क्वेरी पूछ रहे थे कि सर जिनका एग्जाम मई जून 2024 में होना है उनको कैसे तैयारी की, करने की स्ट्रेटजी बनानी चाहिए। सो, बिल्कुल आसान है, क्योंकि हमारे पास अभी है पर्याप्त समय, बस हमें फोकस करना है कुछ चुनिंदा पॉइंट्स पर और Daily हमें कितने आवर्स देने चाहिए ये इंपॉर्टेंट है। सो, इसी स्ट्रेटजी को आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं दोस्तों। सो, फटाफट जुड़ते हैं और इसको समझते हैं, ठीक है दोस्तों। So how to qualify in single attempts, JII JAIIB preparation strategy and study plan, ठीक है दोस्तों। सो, आप सभी को पता है कि 2023, 2023 में आईआईबीएफ ने अपना जो सिलेबस था, जो एग्जाम पैटर्न था, उसको रिवाइज किया, ठीक। और रिवाइज क्या किया उन्होंने, तीन पेपर को चार पेपर में कन्वर्ट कर दिया, जहां पे हमारे पास जो पेपर वन था वो Indian economy, Indian financial system आ गया, दूसरा पेपर टू पीपीबी, तीसरा पेपर थ्री एएफएम और चौथा पेपर जो हमारा था वो कौन सा आ गया दोस्तों, RBWM, retail banking wealth management, ठीक। ये चार हमारे पेपर हो गए। अब इन चार पेपर के आधार पे हमें अपनी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी को तैयार करना है। तो जैसा कि हमने अपने सेशन में एग्जाम में देखा, जो कि मई 2023 और अक्टूबर 2023 में ऑर्गेनाइज हुआ, वहां पे हमने देखा कि जो हमारा थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, जहां पे हमें कंसेप्ट और न्यूमेरिकल देखने हैं, वो चारों ही सब्जेक्ट हो गए। यानी एएफएम जो कि पूरा न्यूमेरिकल बेस्ड है या थोड़ा सा कैलकुलेशन बेस्ड है, वहीं पर अगर आप आईईआईएफएस और रिटेल बैंकिंग वेल्थ मैनेजमेंट को देखेंगे तो दोनों जगह आपको न्यूमेरिकल देखने को मिले। पीपीबी आपका चूंकि ऑलरेडी सब्जेक्ट चल रहा था वो वैसे ही चल रहा है, ठीक है दोस्तों। सो अगर हम बात करें तो इन चार एग्जाम पर, चारों सब्जेक्ट पर हमें क्या करना पड़ेगा, फोकस करना पड़ेगा। और 2024 JAIIB में हमें जो चार पेपर मिलने जा रहे हैं उनकी अगर हम बात करें तो हर एक पेपर में हमें चार चार मॉड्यूल दिए गए हैं। हर एक पेपर में हमें कितने मॉड्यूल दिए गए हैं, चार मॉड्यूल दिए गए हैं। चाहे अगर हम पेपर वन की बात करें आईईआईएफएस की, तो जो मॉड्यूल ए है वो इंडियन इकोनॉमिक आर्किटेक्चर के ऊपर बेस्ड है, for economic concept related to banking module B है, module C Indian financial architecture है और module D financial products and services. So अगर आप देखोगे तो दो जो मॉड्यूल है वो इकोनॉमी बेस्ड हो जाते हैं, दो मॉड्यूल हमारे फाइनेंशियल जो इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम है उसके ऊपर बेस्ड होते हैं, ठीक है दोस्तों। वहीं पे अगर हम पीपीबी की बात करें तो पीपीबी में भी चार मॉड्यूल हैं, general banking operation, functions of bank, banking technologies और ethics in banks and financial institution. So जो हमारा पेपर वन और पेपर टू है बहुत लेंदी पेपर है। रीजन यहाँ पे यूनिट्स की संख्या ज्यादा है। सो हमें अपने जो भी सिलेबस है उसको कवर अगर हम कंप्लीटली कवर करना चाहते हैं तो थोड़ा सा हमें समय देना पड़ेगा। वहीं पे अगर हम पेपर तीन की बात करें, accounting and financial management of banking की, so module A, module B, module C और मॉड्यूल डी।
अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स की बात होती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की, कोर बैंकिंग सिस्टम की बात होती है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट और taxation and fundamental of costing की बात यहाँ पे की जाती है। अब आ जाते हैं पेपर छो-, अ, चार यानी फोर, जो कि मेरा खुद का पेपर है, मैं खुद पढ़ाता हूँ। So retail banking and wealth management की बात करें तो मॉड्यूल ए भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी आपको न्यूमेरिकल देखने को मिले हैं, न्यूमेरिकल्स आपको देखने को मिले हैं। दूसरा अगर हम बात करें तो जो हमारा सेकंड मॉड्यूल है वो सबसे बड़ा मॉड्यूल है, है ना, सबसे ज्यादा यूनिट्स जो है वो, अ, मॉड्यूल बी में ही है, रिटेल प्रोडक्ट एंड रिकवरी। और फिर मॉड्यूल सी आ जाता है और फिर मॉड्यूल डी आ जाता है। तो चारों ही मॉड्यूल बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इक्विवेलेंट हैं, ठीक है दोस्तों। सो यहाँ पे मॉड्यूल डी पहली बार ऐड किया गया क्योंकि जब CAIIB में, अ, रिटेल बैंकिंग पूछा जाता तो सिर्फ रिटेल बैंकिंग पूछा जाता था इलेक्टिव सब्जेक्ट में, लेकिन जब इसको JAIIB में इंक्लूड किया गया तो वेल्थ मैनेजमेंट को भी ऐड कर दिया गया। सो वेल्थ मैनेजमेंट की जो इंपॉर्टेंट जितनी भी यूनिट्स हैं उनको हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे और एक्स्ट्रा यूनिट्स भी जो हमारी हैं, है ना, valuation of property, home loan, taxation, ये सब, ठीक है दोस्तों। सो अब अगर हम बात करें तो आपके पास पर्याप्त मात्रा में सिलेबस है जिसको आपको कवर करना है। कैसे हम लोग कवर करेंगे और हमारे एग्जाम का पैटर्न क्या होता है, तो आप सभी को पता है कि हमारा जो पेपर वन है, पेपर वन IEIFS, यहाँ पे हमें हंड्रेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और हंड्रेड मार्क्स के होंगे और टू आवर में हमें कवर करना है, ठीक है दोस्तों। फिर वहीं पे अगर हम पेपर टू की बात करें पीपीबी की, तो यहाँ पे भी हंड्रेड क्वेश्चन है, हंड्रेड मार्क्स टू आवर है। और फिर पेपर थ्री एएफएम की भी बात करें अगर हम, तो यहाँ पे भी हंड्रेड क्वेश्चन, हंड्रेड मार्क्स और टू आवर का होगा। और पेपर फोर की बात करें रिटेल बैंकिंग वेल्थ मैनेजमेंट, तो ये भी hundred question, hundred marks, two hour. अब आप सभी को पता है कि इस एग्जाम को अगर हमें क्वालिफाई करना है, इस एग्जाम को क्वालिफाई करना है तो हमें सभी में पचास नंबर लेके आने हैं, जिससे कि हमारा एग्जाम क्या हो जाएगा दोस्तों, क्वालिफाई। क्या हो जाएगा दोस्तों, क्वालिफाई। तो पचास नंबर अगर हम ले आए तो क्वालिफाई हो जाएगा। लेकिन अगर किसी भी सब्जेक्ट में पचास से कम आता है और आपका एग्रीगेट अगर टू हंड्रेड होता है तो आप क्वालिफाई हो जाओगे एग्जाम में, जैसा कि आईआईबीएफ ने अपने इंफॉर्मेशन में, अ, प्रोवाइड किया था। जब, जब नया सिलेबस, अ, जो नया रिवाइज सिलेबस है इंट्रोड्यूस किया गया तो उन्होंने सब कुछ ब्रीफली आराम से बताया है। तो अगर हम बात करें तो जो एग्जामिनेशन है वो ऑनलाइन मोड में कंडक्ट होगा और ड्यूरेशन होगी टू आवर। कितने घंटे का होगा, दो घंटे का आपका एग्जामिनेशन होगा और हर एक पेपर में सौ क्वेश्चन होंगे, सौ मार्क्स के होंगे। However an important thing is not to note here is that as per the information given on the official website, There will be no negative marking और फॉर द रॉन्ग आंसर। तो अभी तक, अभी तक कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है जो रिवाइज सिलेबस है। अगर 2024 का जब एग्जाम की डेट आती है उस समय अगर आईआईबीएफ रिवाइज कर देता है गाइडलाइन तो नहीं कह सकते, बट अभी हमारे पास नेगेटिव मार्किंग की आ, मतलब समस्या नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पे एक और पॉइंट जो मैंने कहा था आपसे कि देखिए क्या कहा है, कैंडिडेट सिक्योरिंग एटलीस्ट 45 मार्क्स, कम से कम 45 मार्क्स आने चाहिए हर एक सब्जेक्ट में, और एग्रीगेट आपको चाहिए है 50 marks for qualify in all subject of the examination. So in a single attempt will also be declare have as having pass in the examination. So candidate securing at least 45 marks in each subject with an aggregate of 50% marks. ठीक है दोस्तों, सो आप क्वालिफाई हो जाओगे, इसको आसानी से समझ जाइए सर। एग्रीगेट अगर 50 के हिसाब से देखेंगे तो 200 मतलब 100 100 400 में से 200 मार्क्स आपको लाने हैं आउट ऑफ 400। कितने लाने हैं? 200। और हर एक सब्जेक्ट में अगर किसी एक सब्जेक्ट में 45 रह जाता है तो दूसरा सब्जेक्ट कवर कर लेगा, यानी आपको 50 का एग्रीगेट बना के चलना है। ठीक है दोस्तों, है ना। 45 से अगर कम किसी सब्जेक्ट में होता है तो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा वो सब्जेक्ट। ठीक है, चलिए नेगेटिव मार्किंग अभी नहीं है। अब देखिए हमारे पास कितना समय है, अगर कैलेंडर 2024 का समय देखें तो हमारे पास कितना समय है तैयारी करने के लिए। सबसे पहले अभी हमारा नवंबर चल रहा है, फिर दिसंबर, 2 महीने ये हो गए, फिर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून। तो आपके पास मई तक का हम समय जोड़ें, 2 3 4 5 6 और 7, 7 महीने हैं सर। यानी अगर आपने अभी एग्जाम दिया हो, जिन लोगों ने अभी लेटेस्ट एग्जाम दिया है और किसी कारणवश अगर मतलब समस्या आई है क्वालिफाई होने में, तो उनको पता होगा कि अगर इतने समय में हमने इतनी मेहनत झोंकी तो हमारे पास जब इतना समय है और अगर हम इतनी इतनी मेहनत भी देंगे, थोड़ी थोड़ी मेहनत भी देंगे, तो हम शायद कंप्लीट सिलेबस को भी कवर करेंगे, सभी कंसेप्ट पे फोकस भी कर पाएंगे, सभी प्रकार के न्यूमेरिकल्स देख पाएंगे और ज्यादा से ज्यादा मॉक लगाएंगे, जिससे कि हमारा एग्जाम क्या हो जाएगा, क्वालिफाई। सो आपके पास पर्याप्त समय है और इस समय के अनुसार अगर 7 महीने आप देखते हो दस दोस्तों, जैसा कि आपने मई में पिछली बार देखा कि मई में आपका एग्जाम था, तो आपके पास पर्याप्त समय है, यानी नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, तो आपके पास 7 महीने लगभग हैं दोस्तों। मतलब बिना प्रेशर के आप क्वालिफाई कर जाएंगे, आसान जिंदगी जैसे चल रही है वैसे चलते चलते। सो, आपको किन स्ट्रेटजीज को ध्यान में रखना है, सबसे पहले स्टार्ट विद बेसिक, यानी बिल्कुल जीरो से पढ़िए सर। अगर आपने पढ़ा हुआ है तो फिर से पढ़िए, क्योंकि कुछ ना कुछ चीज हमेशा जब भी आप पढ़ते हैं तो कुछ नया मिलता है, आपका कंसेप्ट क्लियर होता है, कंसेप्ट ही आपकी पावर है दोस्तों। फिर आता है राइट बुक लिस्ट, यानी जब आप खुद से पढ़ रहे होंगे तो बुक्स की जरूरत आपको पड़ती है और बुक्स होनी भी चाहिए, बुक्स अच्छा माध्यम है और पढ़ना भी चाहिए बुक्स, है ना। सो बुक्स आपकी राइट जो भी आपको पसंद है, जिससे आपको आसानी से समझ में आए। सबसे ज्यादा मैकमिलन लोग फॉलो करते हैं, लेकिन अगर मैकमिलन आपको लगता है कि बड़ा मतलब पूरा कंसेप्ट है और आप थोड़ा सिलेक्टिव पढ़ना चाहते हैं तो एज your wish, जो आपको अच्छा लगे वो आप पढ़ सकते हैं।
फॉलो स्टडी टाइम टेबल, हाँ ये सबसे इंपॉर्टेंट है जिस चीज को हमें फॉलो करना चाहिए, बट अमूमन लोग रेगुलरली फॉलो नहीं कर पाते। हम खुद अगर आपसे बात करें या आप हमसे बात करेंगे तो आसान है कहना, बट अगर हम थोड़े दिन फॉलो करते हैं तो everything is possible in this world. इस दुनिया में हर एक चीज पॉसिबल है और हर एक चीज किया जा सकता है। अगर किया नहीं गया होता तो यहां लिखा नहीं होता। तो आपको बता दें स्टडी स्टडी का जो टाइम टेबल है वो आप बना लीजिए। अभी मैं बताऊंगा कितने आवर कम से कम आपको पढ़ना है। प्रैक्टिसिंग मॉक टेस्ट है ना, जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, तो आप अपने मॉक टेस्ट पे भी क्या कर पाएंगे, फोकस। और मॉक टेस्ट सबसे अच्छा तरीका होता है आपकी प्रिपरेशन को एनालाइज करने का, सबसे अच्छा तरीका। वहां से आपकी जो विजन है वो भी ब्रॉड होता है, ब्रॉड होता है, परीक्षा को देखने का दृष्टिकोण आपको मिलता है और परीक्षा का लेवल किस लेवल तक जा सकता है ये भी आपको पता चलता है। कहां पर आपकी कमजोरी है, जहां पे आपको और वर्क करने की जरूरत है, वो भी आपको पता चल सकता है। सो ये कुछ स्ट्रेटजी पॉइंट्स हैं जिनको आपको फॉलो करने चाहिए, ठीक है दोस्तों। साथ ही साथ अगर हम आपसे बात करें तो A preparation strategy is extremely important for clearing the JAIIB exam. देखिए सर, दो तरीके होते हैं, एक सिस्टमेटिक से सीधे सीधे चलना और अपने Target को अचीव कर लेना। एक हमें थोड़ा घुमावदार ऐसे वैसे मतलब कंफ्यूजन के साथ नहीं, सीधे सीधे चलना है, समय पर्याप्त है और हमें अपने सिलेबस को डिवाइड कर लेना है डे वाइज या वीक वाइज, और उसी आधार पर हमें अपनी तैयारी करनी है। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है प्रिपरेशन। आप preparation of strategy is extremely important for clearing your JAIIB exam. So आप अगर अपने JAIIB exam की तैयारी कर रहे हैं सो आप प्लीज स्ट्रेटजी जरूर बनाइए क्योंकि वो जरूरी है। It is crucial for candidate understanding its significance as it it will help the covering exam syllabus within a specific time period. तो जो आपको टाइम पीरियड, टाइम लिमिट मिली है सात महीने की, उस हिसाब से आप अपने सिलेबस को कंप्लीटली कवर करना चाहते हैं तो आप अपनी स्ट्रेटजी को ऐसे बनाइए कि वो स्ट्रेटजी आप के दिनचर्या को ज्यादा प्रभावित ना करे और आप कवर कर लें अपने सिलेबस को और यूज टू होके अपना परीक्षा दें, है ना। जब परीक्षा में बैठे तो आपके ऊपर प्रेशर ना रहे कि मैं क्वालिफाई करूंगा नहीं करूंगा। आपको ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि यस, किसी भी टॉपिक से क्वेश्चन आए पहले पढ़ेंगे, समझेंगे और उसका अप्रोप्रिएट आंसर हम लगाएंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो यहां पे अगर हम बात करें few point that the aspirants must be keep in mind including a preparation strategy of exam. तो जब भी आपको मैंने बताया कि आप अपनी स्ट्रेटजी तो बनाइएगा, बट कुछ पॉइंट हैं, जैसे स्टार्ट विद बेसिक्स, है ना, मैंने आपको पहले ही बताया है। जब आप बेसिक्स स्टार्ट करते हैं तो अगर आगे कोई टफ चीज आती है तो उसकी जो बेसिक चीज होती है वो उसको क्या करती है, सपोर्ट प्रोवाइड करती है। जैसे किसी भी मकान को बनाने के लिए जितनी इंपॉर्टेंट नींव होती है, नींव ही उसकी कितनी मंजिल ऊपर जाएंगी इसको निर्धारित करता है, ठीक है। सो इसी प्रकार जो आपके बेसिक्स हैं, जो स्टार्टिंग है, उसको अगर आप अच्छी तरह से पढ़ेंगे तो आगे के कंसेप्ट्स आपके क्लियर होते जाएंगे और वो उनके ऊपर बेस्ड होते हैं कहीं ना कहीं से, ठीक है दोस्तों। So understanding the syllabus and exam pattern is the first and foremost step for devising JAIIB exam strategy. तो जब भी आप अपनी JAIIB exam strategy बनाएंगे तो आपको ये कोशिश करनी है कि जो सिलेबस है, जो एग्जाम पैटर्न है, उसको पहले अच्छी तरह से समझ लें। An extensive knowledge of syllabus and exam structure will help you familiarize with overall framework of the exam and identification of the important topics you need to cover for the subject. So यहां से आपको आसानी हो जाएगी कि आपके कौन-कौन से टॉपिक हैं, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उनको समराइज वे में आप लिख लेंगे, जिससे कि आपको हमेशा के लिए वो चीज़ें क्लियर रहेंगी कि हाँ इनके ऊपर बेस्ड एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। ठीक है दोस्तों, सो JAIIB जब भी आप तैयार कर रहे हैं स्टार्ट करिए बेसिक से, और बेसिक में आप अपने सिलेबस, किसको, सिलेबी है ना, सिलेबस को प्लस सिलेबस के साथ साथ अगर हम बात करें तो एग्जाम पैटर्न को अपने दिमाग में रखिए। किसको, एग्जाम पैटर्न को, है ना, एग्जाम पैटर्न को अपने दिमाग में रखिए। ठीक है दोस्तों, ये एडिशनल पॉइंट है। साथ ही साथ सिलेक्शन is the rely, जो रिलायबल, जो रिलायबल बुक हैं उनकी अगर बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे लोग बुक्स की बात करते हैं, तो आप राइट बुक्स को सिलेक्ट करिए जिससे भी आपको अच्छी तरह समझ में आता है। अब देखिए, follow our dedicated study plan और टाइम टेबल। तो देखिए मैंने आपको बताया है कि divide time according to the days. आपके पास अभी भी अगर आज से आप तैयारी शुरू करते हैं तो लगभग सात महीने अप्रॉक्स हैं जहां पे आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। मंडे चूंकि आपका वर्किंग का वीक का पहला दिन होता है जहां पे वर्किंग लोड होता है, टेंशन होती हैं, तो वहां पे शाम को सिर्फ एक से दो घंटा आप अपने पास रखिए कि आप तैयारी करें। ट्यूसडे से फ्राइडे आपकी रेगुलर लाइफ दिनचर्या चलती है, वहां पे दो से तीन घंटे, बट सैटरडे संडे जहां पर आपको छुट्टी मिलती है वहां पे तीन से चार घंटा जरूर दीजिए। अगर आप एवरेज देखेंगे तो टू आवर Daily, एवरेज देखेंगे तो टू आवर आपका Daily आएगा और टू आवर Daily सफिशियंट है अगर आपके पास सेवन मंथ हैं। कितने मंथ्स हैं दोस्तों? सेवन मंथ्स हैं अगर प्रिपरेशन और एग्जाम के सेवन मंथ्स अगर आपके एग्जाम के हैं, सो आपके लिए टू आवर्स Daily अगर आप एवरेज निकालते हैं तो पर्याप्त है कि आप तैयारी कर पाएं। सो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगा दोस्तों। साथ ही साथ आपको हम बताते चलें, अगर आप देखेंगे तो participating mock test is a must. So mock test को हमेशा, मतलब कहते हैं ना, जिस प्लेटफॉर्म पे हमें एग्जाम देना है उस प्लेटफॉर्म पर, फॉर्म पर हम फैमिलियर हो जाएं। हमें मतलब ये ना हो कि हमें सर्च करना पड़े कि हम पहली बार एग्जाम दे रहे हैं। सो, जैसा पैटर्न होता है, जैसा प्लेटफॉर्म होता है, वैसे ही फीलिंग, जिससे कि आपका जो माउस पे हाथ चलना है वो इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है कि आप सिलेक्ट कर रहे हैं, पता चला सर्च कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 45, शुरू में ही टफ क्वेश्चन आ गए, तो हमें क्या करना चाहिए, जब शुरू में टफ लगे तो हमें फिर आगे बढ़ा के पेपर सॉल्व करना चाहिए, क्योंकि कभी भी कोई पेपर हमेशा टफ नहीं बनता है। उसमें तीनों पोर्शन होते हैं, easy to moderate, moderate to हाई, है ना, और मॉडरेट क्वेश्चन। सो तीनों ही रहते, तीनों ही लेवल होते हैं, बस आपको सेलेक्ट करना है। अगर शुरुआत में टफ आता है थोड़ा आगे बढ़ के देखिए, क्योंकि आपको अपना कॉन्फिडेंस डाउन नहीं होने देना है। और जो क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे वो ग्रीन होता जाएगा साइड में, जो अटेम्प्ट आप नहीं करेंगे वो रेड हो जाएगा, ठीक है। सो जो रिव्यू के लिए डालेंगे पर्पल हो जाएगा। तो ये ऑनलाइन का एक पर, वो क्राइटेरिया होता है, एक ग्राफिक्स होती है जिसको, जिससे हमें देखने में आसानी होती है कि हमारी परीक्षा में हम किस लेवल पे चल रहे हैं, क्योंकि आपके पास 2 घंटे होते हैं, 100 क्वेश्चन होते हैं, और 100 क्वेश्चन में आपके पॉइंट फाइव वाले भी होते हैं, एक नंबर वाले भी होते हैं और 2 नंबर वाले क्वेश्चन भी होते हैं। कभी-कभी आपको लगेगा न्यूमेरिकल देखने के बाद कि बहुत टफ है, बट वो होता बहुत आसान है, बस डेटा बड़ा लिखा होता है। कभी-कभी आपको केस स्टडी लगेगी बहुत टफ है, बट जब क्वेश्चन देखेंगे तो आप कहेंगे अरे ये तो आसान है। सो कुल मिला के आपको पूरा पेपर पढ़ने का मौका मिल जाए, और ये तभी होगा जब आप कहीं ना कहीं सिस्टम पे भी क्या होंगे, एक्यूरेट होंगे। सो मॉक टेस्ट एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, जो आपको एक तो रिलायबिलिटी के साथ उस एटमॉस्फेयर में एंट्री कराता है जिस एटमॉस्फेयर में एग्जाम होना है, प्लस आपको आपकी नॉलेज को चेक करने, एनालिसिस करने का भरपूर मौका देता है। ठीक है दोस्तों, चलिए, so ensure through analysis of your test performance after participating the mock test, it is extremely essential for the candidate. हम लोग मॉक टेस्ट दे के भूल जाते हैं, छोड़ देते हैं, जबकि सबसे जरूरी है एनालाइज योर परफॉर्मेंस। आप अपने परफॉर्मेंस को एनालाइज जरूर करिए, doing a comprehensive analysis of your test. So हर एक टेस्ट का एनालिसिस, जो आता है वेल डन, जो नहीं आता वो क्यों नहीं आया, कहां पे कमी रह गई और कहां से हमें उस चीज को कवर करना है। बस यही कंप्लीट जैसे ही आपका हो जाएगा, आप समझ लीजिए विजेता बन जाएंगे। तो आपका जो टेस्ट है उसका एनालिसिस बहुत जरूरी है। डूज क्या क्या हमें करना चाहिए, देखिए निगेटिव चीजें मैं बिल्कुल नहीं लेके आया हूं, मैं सिर्फ एक ही चीज लेके आया हूं, पॉजिटिव, डोंट्स नहीं है यहाँ पे। करना क्या क्या चाहिए, हैव अ कंसाइज लिस्ट, संक्षिप्त सूची होनी चाहिए आपके स्टडी सोर्सेज की, जो भी आप पढ़ रहे हैं। पार्टिसिपेट, पार्टिसिपेट इन मॉक्स और practice as many as possible. Manage your time well, आपका समय बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। समय इतना, मतलब देखिए समय है वो चलते ही रहता, और चलने जब जैसे समय आगे बढ़े उसी के साथ अगर आप भी आगे बढ़ते हैं तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। और लास्ट में जो अभी का एग्जाम हुआ है अक्टूबर 2023 का, वहां से जो सीख मिली है वो ये मिली है, न्यूमेरिकल्स को मत छोड़िए सर। न्यूमेरिकल्स में बस 8 से 10 फॉर्मूले हैं जिनको आपको याद करना है। अगर रिटेल बैंकिंग की बात करें, ऐसे ही सब पेपरों में आपके कुछ कुछ फॉर्मूले हैं जिससे आपके कुछ न्यूमेरिकल्स हो जाएंगे, और वो न्यूमेरिकल सिर्फ देखने में टफ लगते हैं दोस्तों, होते नहीं है, क्योंकि आप तो मैथमेटिक्स दिन भर कर ही रहे होते हैं। सो आपकी मैथमेटिक्स में कोई भी एक्स्ट्रा वो नहीं करनी है, सिंपल फॉर्मूला है, वैल्यू उठानी है, रखनी है और सॉल्व कर देना है। ठीक, अगर एक आध कठिन प्रश्न आता है तो वो सबके लिए होता है, आप ही के लिए नहीं। सो प्लीज यहाँ पे भी ध्यान रखना है कि कृपया सभी लोग ध्यान रखें कि फोकस ऑन न्यूमेरिकल ऑल्सो, ठीक है दोस्तों। सो ये डू, मैंने चार डूज निकाले हैं जो मुझे सही लगे, ठीक है दोस्तों। सो ये थी हमारी स्ट्रेटजी जो आपके लिए मैं लेके आया हूं और सभी के लिए हैप्पी दिवाली है। सो हैप्पी दिवाली एंजॉय करते रहिए दोस्तों और पढ़ाई भी करते रहिए, क्योंकि ये दिवाली कैसी होनी चाहिए, इंक्रीमेंट वाली। कैसी होनी चाहिए दोस्तों, इंक्रीमेंट वाली। और जब इंक्रीमेंट की बात आती है दोस्तों तो हमें पढ़ना भी पड़ेगा, और जब हम पढ़ेंगे तो मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ आप हमारे साथ भी जुड़ सकते हैं, हमारे कोर्सेज में जुड़ सकते हैं दोस्तों। और अगर आप जुड़ते हैं तो JAIIB की चाहे आप तैयारी कर रहे हो चाहे CAIIB की, हमारे नए बैचेस आपको देखने को मिलते रहते हैं। सो सबसे अच्छा तरीका है प्रिपरेशन का, वो होता है महापैक। क्या होता है दोस्तों, महापैक। महापैक में आप हमारे साथ जुड़ेंगे कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए वन स्टॉप सोल्यूशन। अगर आप JAIIB की तैयारी कर रहे हैं तो ये महापैक भी आपको लीस्ट प्राइस में मिल रहा है दोस्तों। अगर आप CAIIB की तैयारी कर रहे हैं तो ये महापैक भी दिवाली के ऑफर पर आपको लीस्ट प्राइस में मिल रहा है। सो आप आराम से जुड़ सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि महापैक में आपको सब कुछ मिलता है। अगर हम JAIIB Mahapack की बात करें तो वन ईयर का सब्सक्रिप्शन आपको मिलता है दोस्तों, जिसकी कॉस्ट 2999 है। लेकिन अगर 20% डिस्काउंट ऑफर की हम बात करें तो ये 23999 पड़ेगा, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। और अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको जितने भी हमारे नए बैचेस, जितने भी हमारे नए बैचेस इंट्रोड्यूस किए जाते हैं वो सब आपको इसमें मिलेंगे। मॉक टेस्ट आपको मिलेगा, ई बुक और हमारी कंप्लीट बुक जो अभी लॉन्च हुई है एज, चारों सब्जेक्ट की, वो भी यहाँ पे फ्री है, ठीक है दोस्तों। डीपीपीज, हर क्लास के बाद आपको डीपीपीज मिलेंगी और ये डीपीपीज अगर आप देखोगे तो एग्जाम के लेवल से 19 नहीं होंगी सर, उसी लेवल पे होंगी जिस लेवल पे आपका एग्जाम आ रहा है। और अगर आप देखेंगे तो जो R O E, R O A के क्वेश्चन थे वो मैंने डीपीसी से, डीपीपी से ही कराए थे आपको और वही क्वेश्चन एग्जाम में मिल गए आपको, ठीक है दोस्तों। सो पढ़ते रहिए, बस कोशिश यही है कि आप अच्छा पढ़ें और अच्छी तरह से आप आगे बढ़ें, आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाए, आपकी सैलरी इंक्रीमेंट हो जाए, आपका प्रमोशन हो जाए और आप अपने साथियों के बीच में एक स्पेशल पोजीशन रखें, है ना, नॉलेज के बिहाफ पे, वर्किंग के बिहाफ पे और पोजीशन के बिहाफ पे। So thank you very much. ये आपके लिए था दिवाली गिफ्ट हमारी तरफ से। बस आपको जुड़े रहना है, तैयारी करनी है। तो happy Diwali to all from PW. Thank you very much.